गिल्लो तुम्हारे पास कितने इस्टार हैं इंडस्ट्री में पॉमन सिंग केसारी लाल यादो दिनेश लाल यादो समर सिंग रितेश पांडे कल्लू प्रमोद प्रेमी गुंजन सिंग निलकमल सिंग और कोई काद्व छूट रहे हो तो माले जे वट गाने बजाने वाले त एक दिन पहले कितना बढ़ियां बोला उन्होंने चलू ठीक है माना पाउंसिंग जक्की है गमंडी है अटिट्यूट है उनके अंदर आपके अंदर क्या है कि पाउंसिंग के अंदर यह जिगरा है कि मंच पे बोल सकते आप तो बंद कमरे में किसी को भी जहांट लांड प गलत है इंडस्ट्री के एक और म्योजिक डाइरेक्टर का वो बयान सामने आया जिसमें उन्होंने खिसारी लाल यादव को खूब खरी खोटी सुनाई बता दे कि अपने फेस्बुक लाइव में म्योजिक डाइरेक्टर आशीश वर्मा ने खिसारी लाल को लेकर कई तरह की बाते कही और ये कह दिया कि आपने कई लोगों का कडियर डुबा दिया है किस तरह से इस फेस्बुक लाइव में आशीश वर्मा ने अपने गुस्से का इजहार किया है और खिसारी लाल और पवन सिंग के बीच चल रहे विवाद को लेकर क्या कुछ उन्होंने कहा है आप पहले ये वीडियो ने कहा है कि समाज में हैं तो भाई भाई कमरे में बैट करके आप मतलब इतनी गंधी बात करेंगे है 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 हगते हैं आप है है कि सरम आ रही है मुझे बड़ा भाई मानते हैं याराम लोग है लजवाद ही आप पुर इंडिस्टी को मेरे भी संपर्क है हिंदी इंडिस्टी में सुबह से फोन आ रहे हैं महराज ऐसे पहल करता है मूह से हग दिया है कि ऐसे हैसे है कि समर सिंग जाटे का बारत हो यह बात होती है कि आ अपको शूपरास्टार बोलते हैं आप हैं कि आ आ आप आप यहयी लेंगविज होना चाहिए यार वर्जस्व की लड़ाई में आपने ये मतलब क्या समझ रखे हैं खाय पगर लोग मर रहा है समर सिंग कल्लू रितेश पांडे खाय पगर मर रहा है समर सिंग के पास फोर्ड इंडिवर है कल्लू के पास एक स्कार्पियो एक फर्चुनर है टॉप माडल रितेश पांडे पास एक फर्चुनर है एक एक हेक औ और्डी है प्रमोत प्रेमी के पास मर्सडी जिस फार्चुनर ये फॉठशव कोगर शेया आप किस चीज की बात कर रहे हैं? पांच लाग, पांच लाग क्योकाद? सिव्तमता बच्चन ही ही रो है, सारु खानी ही रो है, गुभिन्दा ही ही रो है, नमाजुद्धीन शित्की नहीं ही रो है, पंकस्तिर पाठी ही रो नहीं हैं。 आप अंदर से कुछ और है महाराज और बाहर से कुछ और देखिए डरने वाला काम वो करेगा जिसको जिसकी रोजी रूटी चलती होगी इस म्यूजिक में मैं उसमें का म्यूजिक डिरेक्टर नहीं हूँ जो हर्मुनिया कपार पर रखके पीछे पीछे गुमूँगा ना सार्याक डुकान डूकान खोलओंगा चलेगा स्भीमान से जीना आता है लेकर आपके अंदर वो नहीं है यार की अधिन ow यार नंबर वन नंबर वन मत्ब क्या हे नंबर वन मत्ब क्या है नंबर-न- और नमबर वन पर मतलब हो गया तो अच्छी बात है हम सब बदाई देते हैं आपको लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप किसी को टार्गेट करके आप बोलोगे कि फलाने जी का इतना नहीं गया हमारे जी का इतना गया मैं वर्ल्ड पे छे नमबर पर हूँ तो आपको सोचना से यह भाई साब और आप नहीं बोलना चाहिए लेकिन आपने बहुत छोटे कलाकारों का केरियर खाया है बहुत सारे इंक्लूडिंग आपके साथ कुछ राइटर मिले कुछ कमपनियां मिली जिनोंने सबका आज इंडस्ट्री में बहुत गिन के कलाकार है यार गिलनों के सारी लाल यादो दिनेश लाल यादो समर सिंग रितेश पांडे कल्लू प्रमोद प्रेमी गुंजन सिंग निलकमल सिंग और कोई एक आद्व छूट रहे हो तो माल लेजे वट गाने बजाने वाले तो यही लोग है ना लाइट देखा मैंने कितनी अच्छी छबी थी आ गमंडी है अटिट्यूट है उनके अंदर आपके अंदर क्या है पाउन सिंग के अंदर यह जिगरा है कि वो मंच पे बोल सकते हैं आप तो बंद कमरे में किसी को भी जहां टलाण पेलर फोड़ क्या है शरम आती है अपने आप आप स्टार बोलते हैं या बनते हैं गलत है गाना को ले करके भी बाद किसी से किसी का कमेंट में भी बाद किसी के लिए लाइबा करके भी बाद कभी कुछ बोल देना मतलब वो एयर लिफ्ट वाला बनना कि हमने सब को कहां से उठा करके लिए कि आया दूबई इसे की नेपाल से बीजलों को बैठा करके डेड़ करोल लग गया मेरा महराज जो आपके साथ नहीं रहा हो आप बात कर रहे हैं कृष्णा बिदर्दी कृष्णा बिदर्दी ने आपके साथ क्या किया और आपको नहीं पता है आपके लिए कौन क्या किया है और आपने किसके लिए क्या किया है एक आपका तथाकतित मैनेजर सोनू पांडे हार गए चुनाव डेड़ सो वोट से जो आदमी 24 घंटा आपके लिए मरने जीने वाला उस आदमी के चुनाव परशार में आप नहीं गए क्योंकि हो सकता है आपका 2-4-5 लाक रुपे का नुकसान हो जाता तो बता दे कि पवन सिंग और खिसारी लाल यादव के बीच जो विवात चल रहा है वो दिनो दिन बढ़ता हुआ ही नजर आ रहा है और यही वज़ा है कि दोनों एक दूसरे को चुनावतिया दे रहे हैं दोनों ही एक दूसरे पर हमलावर होते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन सब के बीच जो भोजपूरी इंडस्ट्री है वो भी अब इस मामले में कूद परी है और एके करके जो बयान है वो सामने आ रहे हैं ऐसे में म्यूजिक डिरेक्टर आशीश वर्मा ने भी अपने इस फेस्बूक लाइव में कई तरह की बाते कही बता दे कि आशीश वर्मा वही म्यूजिक डिरेक्टर है जनके गाने पवन सिंग और खेसारी लाल यादव दोनों ने ही गाए हैं लेकिन अपने इस फेस्बूक लाइव में आशीश वर्मा ने जो अपना गुस्सा है वो खेसारी लाल यादव के लिए दिखाया और बताया कि किस तरह से अब तक खेसारी लाल यादव ने कए ऐसे कलाकार है जनके करियर को डुबा दिया है तो अब ये पूरा मामला और कितना आगे बढ़ता है और क्या कुछ खेसारी लाल यादव और पवन सिंग के बीच चल रहे विवाद में होता है ये तमाम बाते आगे देखेंगे लेकिन इस वाक्त ये जो विवाद है ये सिर्फ दो लोगों के बीच नहीं बलकि पूरी भोजपूरी इंडुस्ट्री में ही देखने को मिल रहे और यही वज़े कि अलग अलग तरह से प्रतिक्रियाएं भी अब सामने आने लगी है फिलाल कलिता ही जाद अपडेट के लिए आप बने रहें ये न्यूस वानेशन के साथ नमस्कार